अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए Trust का गठन हो गया और अब मस्जिद निर्माण के लिए Trust के गठन का इंतजार है। लखनऊ में हुई सुन्नी वक्फ बोर्ड की बैठक में संकेत मिले हैं कि जल्द ही Holi के बाद Trust का गठन हो जाएगा। सुन्नी वक्फ के चेयरमैन जुफर फारूकी ने कहा कि ये बैठक रूटीन बैठक है और जब कोई चीफ फाइनल होगी तब सब कुछ जानकारी दी जाएगी। जुफर फारूकी ने साथ ही साफ किया कि Trust में किसी भी बात को लेकर ना तो मतभेद है और ना ही किसी भी प्रकार का कोई मनभेद है। जहां तक मस्जिद निर्माण को लेकर Trust गठन की बात है तो उसका ऐलान Holi के बाद किया जाएगा। माना जा रहा है कि बोर्ड के सभी सदस्यों के ना मौजूद होने के कारण अयोध्या मसले को टाल दिया गया।
अयोध्या अयोध्या या अयोध्या किसी वक्त के बारे में कोई इशू आज की बैठक में नहीं है।
Trust का गठन कब तक कर रहे हैं?
हम जल्दी शेयर करेंगे आपसे विद इन अ वीक, एक हफ्ता दस दिन के अंदर, Holi के बाद समझ लीजिए।
जमीन जमीन आपके पास आ चुकी है कि नहीं अभी अधिकृत तौर पर?
आज की बैठक में सर समझा जाएगा कोई निर्णय नहीं लेने वाले हैं आप लोग।
जी
Trust को लेकर के ऐसी कोई ऐसा कोई
नहीं, आज कोई डिस्कशन नहीं किसी चीज़ पे।
ये जो पाँच एकड़ जमीन थी आपके पास आ चुकी है कि नहीं अभी?
आज आज कोई डिस्कशन नहीं होगा अयोध्या इशू पे, बस इट इज़ फाइनल.
नहीं, जमीन का कोई पेपर आपके पास आए, मैं ये जानना चाह रहा हूँ।
नहीं, मैं आपको शेयर करूंगा ना जब आएगा, जो भी आएगा।
अभी तक पेपर नहीं आया।
नहीं, अभी जब मैं अभी कुछ आपको नहीं बता रहा हूँ, हाँ और ना, कोई अभी कमेंट नहीं है। जब कोई चीज़ होगी अयोध्या मैं आपको रिलीज़ करके दे दूंगा।
अध्यक्ष जी मतभेद ज्यादा बढ़ गए हैं जिसकी वजह से सदस्य नहीं आ पाए इस वजह से
कहाँ सदस्य नहीं आ पाए, अभी शुरू टाइम ही नहीं शुरू हुआ है मीटिंग का।
सर ग्यारह बजे का।
नहीं, कौन कह रहा है? और ये देर हो रही है लोगों को, नहीं आ रहे हैं, आ रहे होंगे रास्ते में, आने देंगे तो अब आएंगे। कोई मतभेद नहीं है किसी प्रकार का, कोई मतभेद को गया आपके पास कहने?
सूत्रों की माने तो Trust में कुल 10 सदस्यों को शामिल किया जाएगा। इनमें कुछ सदस्य बोर्ड से और एक सदस्य सरकार की तरफ से भी शामिल होगा। गौरतलब है कि Yogi सरकार ने अयोध्या के धन्नीपुर गांव में मुस्लिम पक्ष को 5 एकड़ जमीन दी है और 24 फरवरी को बोर्ड की बैठक में इस जमीन को स्वीकार किया गया था। बैठक में तय किया गया था कि वहां पर इंडो इस्लामिक रिसर्च सेंटर बनेगा और इस जमीन पर मस्जिद के अलावा चैरिटेबल अस्पताल, भारतीय तथा इस्लामिक सभ्यता के अध्ययन के लिए रिसर्च केंद्र और पब्लिक लाइब्रेरी बनाई जाएगी। Punjab Kesari टीवी के लिए लखनऊ से अनिल सैनी की रिपोर्ट।